हेलो बच्चों, आज हम एक क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ की बुक से चैप्टर 12.2 का क्वेश्चन नंबर 9 है। इस क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे, आप बस वीडियो में अंत तक बने रहिए और ध्यान से इस क्वेश्चन को देखिए। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, हमसे क्वेश्चन में बोला गया है a field is in the shape of a trapezium whose parallel sides are 25 metre and 10 metre, the non parallel sides are 14 metre and 13 metre, find the area of the field. तो यहाँ पर ये एक trapezium है, इस trapezium का हमें एरिया फाइंड करना है। तो इस क्वेश्चन में दिक्कत क्या है वो मैं पहले trapezium के एरिया का फार्मूला लिख दूं फिर बताऊंगा। तो trapezium के एरिया का फार्मूला होता है, अ, one by two sum of parallel side into height. तो जब ये फार्मूला होता है तो इसमें प्रॉब्लम क्या है, वन बाई टू हमें मतलब फार्मूले में ही दिया हुआ है, सम ऑफ पैरेलल साइड्स ये होती है पैरेलल साइड यानी कि टेन ट्वेंटी फाइव, ये हम आराम से रख लेंगे। प्रॉब्लम हाइट में है। कहाँ प्रॉब्लम है? हाइट में प्रॉब्लम है, हमें हाइट नहीं दिया गया है। इस क्वेश्चन में हमें क्या नहीं दिया गया है? हाइट नहीं दिया गया है। तो सबसे पहले हमें हाइट को कैलकुलेट करना होगा, फिर उसके बाद में हम ये वाला फार्मूला लगा करके इस, अ, फील्ड का एरिया फाइंड करेंगे। तो वो हाइट हमें कहाँ मिल सकती है? देखो, आप कहीं से भी एक परपेंडिकुलर लाइन डाल सकते हो, ये हमारी हाइट होगी, लेकिन यहाँ से हम हाइट को कैलकुलेट नहीं कर सकते, हम हाइट इस ट्रायंगल से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो जैसे मान लो हमारा कोई ये trapezium है, ऐसे दिखता है, तो यहाँ पे तो हाइट जैसा कुछ बना है नहीं, ये trapezium है। तो यहाँ पर क्या करते हैं, देखो इसके पैरेलल हम यहाँ पर एक लाइन डाल लेते हैं ऐसे, जैसे ये डाला हुआ है हमारा। तो ये हमारा ए बी सी डी है। तो हमने कौन सी लाइन डाल ली, हमने सी ई लाइन जो है पैरेलल डाल ली ए डी के। तो उस केस में ये एक ट्रायंगल बन जाता है और इस ट्रायंगल का हाइट हम फाइंड कर सकते हैं इनके वैल्यूज का इस्तेमाल करके। एक बार हाइट मिल जाएगी तो वापस से इस फार्मूले में आकर के वैल्यू पुट कर देंगे और हमारा सोल्यूशन हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अब देखो, मान लो हमारे पास ये एक ट्रायंगल है। ट्रायंगल कैसा है? ट्रायंगल है ई बी सी। यहाँ से एक परपेंडिकुलर डालेंगे, इसको मान लेंगे एच, ये वाला है 13 मीटर। अब चूंकि ये जो ए डी लाइन है सी ई लाइन पैरेलल है, तो जो ए डी होगा वही वैल्यू सी ई का होगा, तो ये भी हो जाएगा 14। ये हमें 10 दिया है, टोटल 25 दिया है, तो इस 25 में से इस 10 को माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा 15। तो ये हो गया हमारा 15। अब यहाँ पर हियरन्स फार्मूला लगा करके इसका एरिया फाइंड कर लेंगे। Solution in triangle E B C we have <coughs> A is equal to 14 metre, B is equal to 15 metre, C is equal to 13 metre. Then सबसे पहले सेमी पेरीमीटर फाइंड करेंगे तो सेमी पेरीमीटर का फार्मूला होता है S is equal to A plus B plus C by two, और वैल्यू पुट करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा 14 प्लस 15 प्लस 13 बाई 2, तो ये हो जाएगा 4 प्लस थ्री प्लस फाइव एट प्लस फोर ट्वेल्व, वन कैरी वन टू थ्री और plus one forty two by two, ये आ जाएगा हमारे पास 21 मीटर। कितना आ जाएगा? सेमी पेरीमीटर हमारे पास 21 मीटर आ जाएगा। तो यहाँ से अब हियरांस फार्मूला इस्तेमाल करेंगे, यूजिंग हियरांस फार्मूला। तो हियरांस फार्मूला क्या होता है? ए इज इक्वल टू, देखो ये होता है हमारा Heron's formula, A is equal to under root S, S minus A, S minus B, S minus C. तो यहाँ पर हम डायरेक्ट वैल्यू को पुट करते हैं तो ए इज इक्वल टू हो जाएगा S twenty one, twenty one minus fourteen, twenty one minus fifteen, twenty one minus thirteen. Okay, जब इनको और सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा? देखो twenty one into twenty one minus fourteen करेंगे तो सेवन मिलेगा, ट्वेंटी वन माइनस फिफ्टीन करेंगे तो सिक्स मिलेगा, और ट्वेंटी वन माइनस थर्टीन करेंगे तो हमें मिलेगा एट। कितना मिलेगा? एट मिलेगा। अब देखो इनको हम फर्दर फैक्टराइज कर लेते हैं। तो जो ट्वेंटी वन होता है वो थ्री इंटू सेवन का मल्टीपल होता है, यानी कि थ्री सेवन जो ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन के जो फैक्टर बनेंगे वो थ्री इंटू सेवन बनेंगे, ये सेवन ऑलरेडी है। सिक्स के जो फैक्टर बनेंगे वो टू इंटू थ्री बनेंगे, एट के जो फैक्टर बनेंगे वो two into two into two बनेंगे। ठीक है, एक बार इनको रीऑर्गेनाइज कर देंगे तो यहाँ पर देखो टू जो है वो फोर टाइम्स आया है, two into two into two into two, three जो है वो टू टाइम्स आया है, सेवन भी टू टाइम्स आया है। अब देखो पेयर बना बना करके बाहर निकाल लेंगे तो एक यहाँ पर बन रहा है, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर, तो पेयर्स सारे बाहर हो जाएंगे, टू यहाँ से टू, थ्री एंड सेवन। इनको जब मल्टीप्लाई करेंगे तब क्या आएगा? देखो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन टू जा फोर्टी टू और फोर्टी टू टू जा एट्टी फोर, तो एट्टी फोर मीटर स्क्वायर जो होगा वो हमारा ट्रायंगल का एरिया हो जाएगा। अब हमने ट्रायंगल का एरिया क्यों फाइंड किया?
तो वो हम बताते हैं, पहले आप इतना राइट कर लो और फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो आप इतना राइट कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं। देखो यहाँ तक हमने फाइंड कर लिया था, ये हमारा एरिया है इस ट्रायंगल ई बी सी का। लेकिन आप देखो कि यहाँ पर एक हाइट भी है, तो इस प्रकार से ट्रायंगल का एरिया हम one upon two base into height के फार्मूले से भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो चलिए फिर, but we know that area of triangle is equal to one by two base into height. यहाँ पर एच क्या है, हाइट ऑफ ट्रायंगल है, और बी क्या है, बेस। तो देखो इस ट्रायंगल का बेस हमें पता है 15 मीटर, हाइट नहीं पता है तो कैलकुलेट कर लेंगे। तो यहाँ पर वैल्यू रखेंगे one by two base is equal to 15 और एच को एच रखेंगे। area of trapezium हमें यहाँ से पता है, वो हम यहाँ पे रख देंगे, कितना, 84। अब इसको कैलकुलेट करेंगे तो 2 इधर आ जाएगा, 84 into two is equal to fifteen into H. अब एच की वैल्यू अगर हमें फाइंड करनी है तो टू फोर जा एट, टू एट जा सिक्सटीन, ये 15 को इधर भेजेंगे तो डिवाइड में आ जाएगा। तो इसको जब कट करेंगे तो ये 3 से कट जाएगा। देखो थ्री फाइव जा फिफ्टीन, वन रिमेन हो गया, थ्री सिक्स जा एटीन, और ये हो जाएगा थ्री फाइव जा फिफ्टीन, यानी कि ये कितना आ जाएगा, H is equal to fifty six upon five metre आ जाएगा। तो एक बार जब इसकी हाइट आ गई तो हम यहाँ पर लगाएंगे area of trapezium. तो now using formula of area of trapezium, तो trapezium के एरिया का फार्मूला होता है A is equal to one by two sum of parallel sides into height. क्या होता है, इनटू हाइट। तो सम देखो पैरेलल साइड एक ये है 10 मीटर और एक ये है 25 मीटर, तो one by two into ten plus twenty five into height की वैल्यू हमें यहाँ से पता है फिफ्टी सिक्स बाई फाइव। तो वैल्यू को फर्दर रखेंगे तो देखो ten plus twenty five thirty five हो जाएगा into fifty six upon two into five हो जाएगा। तो फाइव वन जा फाइव, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव और टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू एट जा सिक्सटीन। तो ये फर्दर हमें मिलेगा सेवन इंटू ट्वेंटी एट, कितना मिलेगा, सेवन इंटू ट्वेंटी एट। सेवन को मल्टीप्लाई कर देंगे, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, फाइव कैरी, सेवन टू जा फोर्टीन और प्लस फाइव नाइनटीन, तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा वन नाइन्टी सिक्स मीटर स्क्वायर। कितना आ जाएगा, वन नाइन्टी सिक्स मीटर स्क्वायर। तो यहाँ पर आगे लिखेंगे दस the required area The required area of trapezium is 196 metre square. और ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा। आप इसको राइट डाउन कर लीजिए या video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट इस video में आपको कुछ समझ में आया होगा, कुछ सीखने को मिला होगा। video अगर पसंद आया है तो video को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों को भी शेयर कर लें। और हाँ, कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें कि video आपको कैसा लगा। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।